गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स आज हम बिटा थर्ड चेप्टर करेंगे हाथी और चिडिया नीची दिये गए चित्रों को देखकर उनकी नाम लिखिये चिडिया, हाथी, पेड, घौंसला सेकंड कुश्चन है बिटा पाट में पत्ता, तथा, गुश्चा, शब्द आए है जो त, तथा स, से बने है नीचे कुछ ऐसे और शब्द दिये गए है उन्हें उनके स्थान में लिखिये पत्ता, उत्तर, कुट्टा, सत्तर, रसी, गुश्चा, लसी, हिस्सा बिटा, इसको द्युत्य विंजन भी कहते हैं जहां पर एक अक्षर स्वर रहीत होता है दूसरा स्वर सहीत होता है तो उसे हम द्युत्य विंजन कहते हैं नेक्स्ट कुश्चन है, बिटा, नीचे दिये गए वाक्यों के बहुबचन रूप लिखिये मैंने घर के बाहर हाथि को चलते देखा चिडिया ने पेड पर घौंसले बनाये पेड की डालियां हिलने लगी नीची दिये गए शब्दों के उल्टे अर्थ वाले शब्द चुनकर लिखिये नया पुराना हसना रोना नीचे उपर दुख सुख बड़ा चोटा कम ज्यादा कमजोर ताकतवर बेचना प्रीदना नीचे दिये गए शब्दों पर अनुनासिक लगाईए जिनका उचारण हम नाक और मू दोनों से करते हैं उनको हम अनुनासिक चीन कहते हैं यहां ह के उपर अनुनासिक लगाईए हंस्ते ह के उपर आखे आ के उपर करूंगी र के उपर वहां हा के उपर मू म के उपर जाएंगे ए के उपर दिखाऊंगी उ के उपर सिक्स क्वेश्चन एबिट आपका दिये गए शब्दों का वाक्यों में प्रयोग कीजिए घर मेरा घर गाउं में है या मेरा घर बहुत सुन्दर है काम राम दिन रात काम करता है गोंसला मेरी घर में चिडिया का गोंसला है धर्ती हम धर्ती पर रहते हैं या धर्ती हमारी मा है नीचे दिये गए वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और मोटे काले शब्दों पर ध्यान दीजिए नाम वाले शब्द कौन से हुए संग्या शब्द और काम वाले शब्द क्रिया जिनके काम का होना या करना पाया जाए उसे हम काम वाले शब्द या क्रिया कहते हैं पत्ता कुछ बड़ा था पत्ता क्या आगया इसमें नाम वाला हाथी चिडिया चिडिया नाम वाला शब्द हो गया वहाँ एक आदमी भी था आदमी क्या हो गया नाम वाला काम वाले चिडिया तिनके इकठे कर रही थी हाथी हसने लगा पत्ता जमीन पर गिर जाता हाथी ने पेड उखाडा अब आप दिये गए वाक्यों में नाम वाले शब्दों पर गेरा लगाई और काम वाले शब्दों को सामने लिखिए चिडिया तिनका पकड़ती है चिडिया और तिनका क्या आगया नाम वाले पकड़ती काम वाले हाथी रोने लगा हाथी नाम वाला शब्द है रोना रोने लगा काम वाले गौंसले गिरने लगे गौंसले क्या है नाम वाले शब्द हैं काम वाले गिरने लगे आदमी दोडने लगा आदमी क्या गया नाम वाला शब्द दोडने लगा काम वाला शब्द बिटा नीचे आपके एक कहानी दी गई है चित्तर में ये कहानी अपने आप बनानी है जैसे एक सेर था एक वन में, खरगोश के बच्चे घूम रहे थे, वो इदर उदर घूम रहे थे, शेर की नजर खरगोश के बच्चों पे पड़ गई, खरगोश के बच्चों पे पड़ गई तो वो उनको खाने के लिए आगे बढ़ने लगा, तो उनकी साहेता किसने की वो हाथी से मदद मांगने लगे और हाथी ने शेर को मजा चखाया ऐसे करके ये कहानी बनानी है आपके पास पिक्चर दी गई है इसको देखकर बनाईए और जितना भी काम है बटा उसको कंप्लीट कर लीजिए धन्यवाल